तो गाइस पहुंच चुके हैं दिपांशु भाई के घर पर और घर से निकलेंगे बाहर और जाएंगे बाहर की दुनिया दिखाने चंडीगड का आज एक नया विएगे सो मिलते हैं घर से बाहर लास्ट वीडियो में जैसा कि मैंने आपको लेक जो सुखना लेक चंडीगड कि अब वहां पर लेक की बैक साइड में जो आपको एक बहुत बढ़िया पार्क दिखाया था और उसको आपने बहुत पसंद किया तो उसके बाद आज थोड़ा बीजी स्ट्डीओल होने की वज़ह से मैं जगा जगा रुपकर यहां जगा जगा खड़े होकर वीडियो न रस्तों के सारे हमें पहुंचना पड़ता है तो आप सब के लिए मैं चाहता था कि पहले मैं यह रोल्स के जो भी मैं रस्ते में देखता हूं जिन रस्तों से मैं गुजरता हूं पहले आपको वह रस्ते दिखा हूं सो चलते चलते बहुत सारी खुबसूरत चीजें रस्ते मिलती हैं उन में से एक सुपरकार हमें दिखी तो हमने आपको भी दिखाने की पूरी-पूरी कोशिश किया है तो अगर आपको ये गाड़ी कहीं पर भी मिले इंडिया में या दिखे कहीं पर भी तो आप भी फोटो और कमेंट शेयर ज़िरूर करें यह जो रिख रोट है वो चंडिगड का मेंद रोड मन अगर बात क्रेंग तो यह बिलकुल चंडिगड्का सेंटर है मन लब एक साइड में 17 और एक साइड में 9 एक साइड में 9 कि प्यारी जगह वो इन्ही दोनों साइड में बिखरी हुई है तो ये चंडीगड का मेन लाइन है ये चंडीगड का मटका चौक है बहुत ही फेमस मला फेमस इसलिए कि यहां से होकर गुजरने वाले ज्यादा गेडी रूट के बंदे इसी रूट से गुजरते हैं स्वाप डाउन यहीं से करते हैं तो बहुत प्यारा सरकल है चंडीगड के जितने भी सरकल है बहुत प्यारे प्यारे है हम कोशिश करेंगी कि आपको एक दिन सारे के सारे जो सरकल है सारे के सारे जो राउंड बाउट है वो आपको अच्छे से दिखाए वलब आपको पारक की कमी महसूस नहीं होगी पार्क तो बहुत जादा है यहां पर लेकिन फिर भी जितने भी सरकल है राउंड बाउट है उन सब पर अच्छी गार्डनिंग की हुई है और बिल्कुल वेल मेंटेन रखा हुआ अभी तक किसी दिन वह भी वीडियो आपको जरूर दिखाएंगे तो मैं पहुंच चुका हूँ यहां पर अपने जहां पर मैं काम के लिए आया हूँ तो काम क्या है काम वह अभी चलो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी फिर किसी वीडियो में बताएंगे आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट कर दे यह स्पेशल बात यह कि यह चंडिगड का 13 सेक्टर है जहां पर मैं पहुंचा हूँ तो अगर आप चंडिगड का 13 सेक्टर देखना चाते है तो मुझे कमेंट जरूर कर दे मैं पर आप चंडिग यह पाहँ अजए बात चाते है जरूर कर देखने स्टर्प चंडिग बाते हैं